नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम सीर आजिंदर अरोडा है, और आज हमें इकठा हूँ हैं, जीएस्टी में एक और बड़े इंटरस्टिंग टॉपिक को डिसकस करने के लिए, दोस्तों, जीएस्टी आउडिट इस अरांड़ दे कॉर्णर नाव, और जीएस्टी आउडिट को, क जो GST से रिलेटेड, Audit से रिलेटेड है, उनको एक बारी refresh कर लिया जाए. सबसे पहले तो हम, आज हम बात करेंगे कि कुछ FAQs जो GST के Audit के ऊपर हैं, उनके बारे में. सबसे पहले शुरुवात में, Rule Book की बात करते हैं और देखते हैं कि GST Audit कहां से originate हो रहा है टोटल कानून जो GST Audit के ऊपर लगता है, दोस्तों. Section 35.5 में Prescribed है, कि जिसकी भी Turnover Prescribed Limit से ऊपर होगी, उसको अपना Audit कराना है. Section 44, Subsection 2 में लिखा है, जो कि Envel Return का Section है, वहाँ पर लिखा है कि आपने जब भी Envel Return करनी है और अगर Envel Return करते हुए, आपको पता लगता है कि आपके Registered Person की Turnover Prescribed Limit जो कि 2 करोड से ऊपर है और उसको Audit कराना है 25 में, तो उसको अपनी इस Envel Return के साथ Audited Envel Accounts और Reconciliation Statement भी जमा कराना है. तो नट्चल में आपको यह बात समझ में आगी दोस्तों, कि जब भी Envel Returns फाइल करनी है, Envel Returns सभी Assessies को फाइल करनी है, चाया Audit हो या नौ, लेकिन जिन Assessies का Registered Persons का Audit भी होना है, उनको Envel Returns के साथ-साथ, Audited Envel Account और Reconciliation Statement जो Form 9C है, उसमें फाइल करना है. अब कुछ FAQs की बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहला सवाल, एक PAN पर Multiple GST IN है, और सबकी Turnover, Aggregate Turnover मिलाकर 2 क्रोड रुपे से जादा है, लेकिन Individual GST IN पर 2-2 क्रोड से का Turnover कम है, तो क्या Audit सभी GST IN का होना है? Answer is Yes दोस्तों, एक PAN पर Aggregate Turnover सभी GST IN को जोड़कर, 2 क्रोड से उपर है, तो Audit होना है, लेकिन एक GST IN का नहीं, सभी GST IN का Audit, जितने भी Different States में GST Numbers है, उनका Audit, Separately, Separate Report के द्वारा, हर GST IN की Separate Annual Return जाएगी, उस Annual Return के साथ Reconsideration Statement और Audited Annual Accounts जाएगे, पहला सवाल. दूसरा सवाल, जो Turnover लेनी है, in order to Determine the 2 करोड लिमेट, वो 9 महिने के लेनी है, एक July से 31 मार्च, या 12 महिने के लेनी है, एक April से 31 मार्च, तो वो Turnover जो लेनी है, वो 9 महिने के लेनी है, एक July 2017 से 31 मार्च, 2018 तर दोस्तों, तीसरा सवाल, क्या Interbranch Transfers, जो Stock Transfers होते हैं, उनको Aggregate Turnover में जोडना है, वाइल Calculating the Limit of 2 करोड जोडना है, वाइल Calculating the Limit of 2 करोड जोडना है, आंसर इस येस दोस्तों, Aggregate Turnover की Definition जब हम पढ़ते हैं, तो उसमें स्पेसिफिकली लिखाया है, कि अगर एक ही पैंट पर दो Distinct Persons हैं, उनके बीच में भी जो Transfers हैं, उसको Aggregate Turnover में हम जोडना है, तो Stock Transfers को भी Turnover Limit, Aggregate Turnover Limit 2 करोड जोडना है जोडना है, अगला सवाल, वो Suppliers जिनकी Supplies Reverse Charge Mechanism में Section 9-3 में Taxable हैं, मतलब Advocates हैं, GTAs हैं, और Similar Agencies हैं, उनका Turnover Calculate करते हुए, वो जो Turnover जो की RCM में Taxable हैं, मतलब Recipient को 9-3 में Tax देना हैं, तो क्या Aggregate Turnover Calculate करते हुए, वो Outward Supplies, विच आ Taxable Under Reverse Charge, Aggregate Turnover में जोडना हैं, आंसर इस दोस्तों, अगला सवाल, Exempted Turnovers जो हैं, क्या वो Aggregate Turnover में जोडनेंगी, Aggregate Turnover की Definition, जब हम पढ़ते हैं, तो again, Exempted Turnover is part of Aggregate Turnover, Non Taxable Non-Lavable Turnover, अगला सवाल, Non Taxable Non-Lavable Turnover क्या Aggregate Turnover में, For Calculation of 2 Crore जुडेंगी, Non Taxable Non-Lavable कौन सी हुई, जिनके उपर इस कानून में, इस GST Law में टेक्स नहीं लग रहा, जैसे कि Petroleum Products है, अलकोल है, इन पर टेक्स लगी नहीं रहा, इस GST Law में, तो क्या वो Turnover भी Aggregate Turnover में जोडेंगी, मालीज एक Petrol Pump है, और Petrol बेशता और Lubricant भी बेशता है, अब जो Turnover 2 Crore की Calculate की जाएगी, वो सिरफ Lubricant की नहीं की जाएगी, उस Non-Lavable जो Petrol है, उसको भी जोड कर 2 Crore Limit Calculate की जाएगी, इन और टो Determine the Threshold for Audit, कुछ Specific Examples जैसे Educational Institutions है, Hospitals है, Advocates है, इन Hospitals है, माल लिजए for example, Hospital Chemist Shop भी रन करता है, Hospital Outpatient Department भी रन करता है, तो यह सब Taxable Services वो प्रवाइड कर रहा है, अगर वो Taxable कर रहा है तो Registered है, Registered है तो उसकी Aggregate Turnover जोड देंगे, Exempt Supplies को मिला कर, और अगर 2 क्रोड से उपर है, तो उस Hospital को, उस Diagnostic Center को, जिसकी Principal Supply Exempt है, लेकिन कुछ Ancillary Supplies Taxable है, और Registration लिया हुआ है, उसको Audit कराने के जुरत पढ़ जाएगी, Similarly, Education Institutions, Schools, Colleges, इनको भी अगर कुछ, ऐसे Courses यह प्रवाइड करते हैं, ऐसी Facilities यह देते हैं, जो कि Taxable है, और बाकी Major Supplies जो है, Principal Supply वो Non Taxable है, विच इग्जिप्ट, Advocates के साथ भी, अब Principal Supply तो उनकी Exempt है, Under Reverse Charge है, लेकिन कुछ Import किया उनोंने, आउट्षाइड इंडिया से, अब आउट्षाइड इंडिया से, जैसे ही Import किया उनोंने, तो Reverse Charge में उनको Tax, इंडिया में देना है, Compulsory Registration लेना है Section 24 में, तो उनकी Aggregate Turnover को Calculate करते हुए, वो Turnover भी जुड़ जाएगी, जो RCM में Recipient के द्वारा Tax Pay हो रहा है, जिसके उपर 9 bracket 3 में, तो इन सब की Aggregate Turnover में, ये Exempt Supplies जोड़ कर हम 2 क्रोड की Limited, रिटर्माइन करेंगे, और ये देखेंगे कि इनका Audit होना है, या नहीं होना है, ये कुछ सवाल हमने identify किये दोस्तों, आपके लिए GST Audit के सिलसले में, हमारे वीडियोज देखने के लिए, थैंक्यू वेरी मच्, इस यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, थैंक्यू वेरी मच्.